नमस्कार दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे स्टील यानी लोहा के देश के विभिन्न हिस्सों में क्या भाव रहे। गौरतलब है हमने आपको न केवल भाव अपडेट किए हैं और टाइमली आपको लोहे के बाज़ार की तेज़ी मंदी का भी सटीक विश्लेषण प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। चाहे फरवरी हो, मार्च हो, अप्रैल हो, अब मई के अंदर भी आपको लगातार अपडेट दे रहे हैं। आज 20 मई सन 2022 सात बजकर सात बजे देश के विभिन्न हिस्सों में क्या भाव रहे। सबसे पहले हम चलते हैं मंडी गोविंदगढ़। मंडी गोविंदगढ़ के अंदर कुल मिला के रुख तेज़ी का रहा। इसमें एम एस इनगट के भाव चौवन हज़ार एक सौ के देखे गए, लगभग दो सौ रुपये की तेज़ी के साथ। एम एस बिलेट में भी दो सौ रुपये की तेज़ी रही, चौवन हज़ार दो सौ के भाव रहे, जबकि पुराना लोहा के अंदर अच्छी तेज़ी दर्ज हुई, ये बारह सौ रुपये की तेज़ी दर्ज हुई, इकतालीस हज़ार एक सौ के भाव। सीआरसी स्क्रैप के अंदर भी बहुत अच्छी तेज़ी रही, बारह सौ की तेज़ी रही, सैंतालीस सौ हज़ार के भाव। और कास्ट आयरन के अंदर टोका के अंदर कुछ गिरावट देखी गई, पैंतालीस हज़ार के भाव देखे गए। साथ साथ स्पॉनेज के अंदर एक मामूली उतार चढ़ाव रहा, उसमें उनतालीस हज़ार नौ सौ के भाव रहे और टीएमटी के अंदर छः साठ हज़ार के भाव रहे। राजस्थान के अंदर क्या भाव रहे उसके ऊपर चर्चा कर रहे हैं। साथ ही दूसरे दूसरे देश के विभिन्न हिस्सों में जयपुर इनगट के अंदर बावन हज़ार आठ सौ के भाव थे। स्क्रैप जयपुर में तियालीस हज़ार दो सौ, यहाँ छः सौ रुपये की तेज़ी देखी थी। भिवाड़ी के अंदर इंगॉट तिरपन हज़ार के भाव थे और भिवाड़ी स्क्रैप के अंदर बारह सौ की तेज़ी दर्ज हुई। और इनगट प्राइस की जो अब अपडेट हम चर्चा करेंगे देश के विभिन्न हिस्सों में। अहमदाबाद तिरपन हज़ार तीन सौ, छः सौ की तेज़ी। दुर्गापुर पचास हज़ार तीन सौ, तीन सौ रुपये की तेज़ी। गाज़ियाबाद में बड़ी तेज़ी एक हज़ार की दर्ज हुई, तिरपन हज़ार आठ सौ के भाव। गोवा के अंदर इक्यावन हज़ार छः सौ के भाव, यहाँ गिरावट थी एक हज़ार की। हैदराबाद में इक्यावन छः सौ के भाव थे और हिमाचल तिरपन हज़ार के भाव थे, दो सौ की तेज़ी। इंदौर चार सौ की तेज़ी के साथ बावन हज़ार चार सौ और जम्मू के अंदर दो सौ की तेज़ी के साथ चौवन हज़ार दो सौ। कानपुर तिरपन हज़ार के भाव रहे। कोलकाता के अंदर तीन सौ की तेज़ी के साथ इनगट के प्राइस इक्यावन हज़ार पर बंद हुए। लुधियाना के अंदर सात सौ की अच्छी तेज़ी थी, तिरपन हज़ार आठ सौ के भाव थे और लुधियाना एन ए डी के अंदर चौपन हज़ार दो सौ, यहाँ भी सात सौ की तेज़ी है। मुजफ्फरनगर के अंदर भी नौ सौ की एक तरफा तेज़ी थी, तिरपन हज़ार चार सौ के भाव और मुंबई के अंदर दो सौ रुपये की तेज़ी। रायगढ़ के ऊपर हम चर्चा करेंगे, आ, उनचास हज़ार आठ सौ के भाव और रायपुर के अंदर पचास हज़ार दो सौ के भाव। राहुल केला उनचास हज़ार तीन सौ के भाव और रामगढ़ के अंदर दो सौ की तेज़ी के साथ पचास हज़ार सात सौ के भाव। अब पुराने लोहे के ऊपर भी चर्चा कर लेते हैं। अलंग छियालीस दो सौ, पाँच सौ की तेज़ी। भिवाड़ी के अंदर पुराना लोहा बारह सौ की तेज़ी के साथ अड़तीस पाँच सौ, गाजियाबाद चौवालीस हज़ार, इंदौर चौवालीस हज़ार सौ की तेज़ी और जयपुर के अंदर छः सौ रुपये की तेज़ी के साथ तिरालीस हज़ार दो सौ के भाव थे। जम्मू चालीस हज़ार, यहाँ गिरावट थी। कानपुर के अंदर कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं रहे, उनतालीस हज़ार पे बंद हुआ और लुधियाना सात सौ की तेज़ी के साथ छियालीस आठ सौ के ऊपर थे। मुजफ्फरनगर में दो सौ की तेज़ी सत्ताईस सैंतालीस हज़ार दो सौ और मुंबई इकतालीस पाँच सौ के साथ के बाद बंद है, यहाँ गिरावट थी पाँच सौ रुपये की। रायपुर में पैंतालीस पाँच सौ, यहाँ दो सौ की तेज़ी और जालना सुपर के अंदर चौवालीस हज़ार, जालना मेल्टिंग चौवालीस सात सौ और दिल्ली के अंदर तीन सौ की तेज़ी, अहमदाबाद के अंदर एक हज़ार की अच्छी तेज़ी आयरन स्क्रैप के अंदर दर्ज हुई, पैंतालीस हज़ार के भाव बंद हुए। तो दोस्तों ये था देश के विभिन्न हिस्सों के अंदर लोहे बाज़ार का हाल। एक और महत्वपूर्ण मैं विश्लेषण आप तक देना चाहता हूं कि आने वाले पंद्रह दिन बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। इसकी संभावना है कि मई महीने का चौथा सप्ताह और जून महीने का प्रथम सप्ताह स्टील और लोहा बाजार के लिए एक निर्णायक मोड़ साबित हो सकता है। गौरतलब है कि पिछले कुछ दिनों के अंदर लोहे बाजार में बहुत तेज़ी से उतार चढ़ाव देखा गया। पहले बहुत तेज़ी रही, उसके बाद फिर कुछ मंदी आई, तो ये उतार चढ़ाव लोहा बाजार की फितरत है और इसके इसकी सटीक विश्लेषण के लिए, तेज़ी मंदी की विश्लेषण के लिए इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस, भारतीय अनुसंधान पद्धति, साथ साथ फंडामेंटल एनालिसिस का अद्भुत संगम Ajayastromoneyguru पे मिलता है। गौरतलब है कि हमने सुबह आपको सोने और चांदी में तेज़ी की बात कही थी, सत्य साबित होती देखी गई। शेयर बाजार के अंदर अच्छी तेज़ी की बात कही थी, सही साबित होती देखी गई। इसके अतिरिक्त जीरा, धनिया, ऑयल सीड, सोयाबीन, इन सभी पर आपको सटीक जानकारी हमारे चैनल पे मिलती है। दोस्तों देश का पहला चैनल जो बयालीस कमोडिटीज, करेंसी, स्टॉक मार्केट के ऊपर अपना लगातार विश्लेषण और अनुसंधान देता है, जो कि सही साबित होता है। तो दोस्तों आप भी पेड सर्विसेज के लिए संपर्क कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.